JAC Delhi का रजिस्ट्रेशन किसी भी समय ओपन हो सकता है है ना? अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, हो सकता है JAC Delhi का रजिस्ट्रेशन Process ओपन हो भी गया हो, है ना? तो इस वीडियो के अंदर Step by Step मैं बताने वाला हूं कि रजिस्ट्रेशन Process में आपको एनरोल कैसे करना है, है ना? काइंड ऑफ मॉक रजिस्ट्रेशन होने वाला है आपका। तो इसको देखने के बाद यार आप कोई भी मिस्टेक रजिस्ट्रेशन Process में नहीं करोगे, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, है ना? तो स्टार्ट करते हैं पूरा प्रोसीजर। सबसे पहले आप लोगों को कुछ नहीं करना है, यहाँ पे JAC Delhi admission dot N I C dot in Google पे एंटर करना है, ठीक है। तो JAC Delhi admission dot N I C dot in ये JAC Delhi की ऑफिशियल वेबसाइट है, किसी और वेबसाइट पे जाने की नीड नहीं है। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे टेंटेटिव डेट ट्वेंटी मई दिख रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। यहीं पे आपको कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड दिख रहा होगा, ठीक है। तो कैंडिडेट कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड आपको यहाँ पे नीचे शो हो रहा होगा, है ना। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली जो है कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड पे एक Link दिख रही होगी, click here for new registration, है ना, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो न्यू रजिस्ट्रेशन आपको यहीं पे दिखेगा, जहां पे आपको सिंपली क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप लोग क्लिक करते हो आपको किस इस तरह का पेज दिखेगा, है ना, ठीक है। तो आपको यहाँ पे न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे जाना है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको यहाँ पे न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। तो जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करते हो, है ना, आप लोग को एक पॉपअप शो होगा जहां पे टर्म्स एंड कंडीशन इनकी है, वहां पे आपको I agree वाले पे क्लिक करना है। एंड बस जैसे ही आप I agree click करते हो ये पॉपअप आपका हट जाता है। अब यहाँ पे कुछ बेसिक डिटेल्स आपसे पूछी जाती हैं जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, है ना। इसमें आप कोई भी मिस्टेक अफोर्ड नहीं कर सकते। सबसे इंपॉर्टेंट है आपका जेई का एप्लीकेशन नंबर, जो कि आपके जेई मेंस के स्कोर कार्ड पे, एडमिट कार्ड पे आपको दिख जाएगा, है ना। यहाँ पे कैंडिडेट नेम होगा, ठीक है, जैसा कैंडिडेट नेम वहां पे लिखा हुआ है वही आपको मेंशन करना है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ कैंडिडेट का, है ना, और यहाँ पे सिक्योरिटी पिन डालनी है, जो कि सिक्योरिटी पिन आपको यहाँ से उठा के सिंपली आप पेस्ट कर देनी है। इसके बाद आपको सबमिट वाले बटन पे प्रेस करना है। तो जैसे ही आप सबमिट बटन पे प्रेस करते हो, ठीक है, it automatically आपको जो है इस सबमिट बटन पे क्लिक करते ही, है ना, डिटेल्स फिल करने के बाद, जैसे ही मैं आपको डेमो डिटेल्स ये दिखा रहा हूँ, है ना, उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे पहुंच जाते हो, जहां पे आपको कुछ और इंफॉर्मेशन जाननी होती है। सबसे पहला पॉइंट होता है, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर एंटर करना पड़ेगा, राइट। आप मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करोगे। दूसरा है यहाँ पे आप ईमेल आईडी फिल करोगे, है ना। फिर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना होता है, ठीक है। तो ये पासवर्ड थ्रू आउट आप यूज करोगे एज अ क्रेडेंशियल। तो ये पासवर्ड यार काफी इंपॉर्टेंट होता है, इसको आप स्ट्रॉन्ग बनाना, है ना। और फिर ये सिक्योरिटी पिन आप लोग यहाँ पे एंटर करके सबमिट एंड नेक्स्ट पे जाके क्लिक कर देना। That's it, that's it, इतना ही करना है, आपका पहला स्टेप पूरा हो जाएगा। Then उसके बाद जो भी आप मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वहां पे डालोगे, वहां पे उसको वेरिफिकेशन आपको करना पड़ेगा। तो वहां यहाँ पे आपको ओटीपी सेंड होगा, है ना। तो यहाँ पे दोनों ओटीपी को रिसीव करके इसमें वन बाई वन, पहले जो मोबाइल नंबर में आएगा और दूसरा जो ईमेल आईडी में आएगा, वन बाई वन आपको एंटर करके ये सिक्योरिटी पिन यहाँ पे डाल के आपको वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपका mobile number and email ID दोनों की दोनों जो होंगी वो वेरीफाई हो जाएंगी, ठीक है।
उसके बाद यार आपका Process कुछ इस तरह से दिख रहा होगा, है ना। एप्लीकेशन फॉर्म आपका कंप्लीट हो गया होगा, लेकिन इसके बाद रजिस्ट्रेशन फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म, है ना, qualification details, bonus point of triple IT Delhi, सबके बारे में बात करेंगे, कॉन्टैक्ट डिटेल्स, है ना, upload document and image and final submit वाले ऑप्शंस आपके बचे रहेंगे। तो इनको भी आपको स्टेप बाय स्टेप बारी बारी से Process करना है, है ना। तो सबसे पहले आप जो स्टेप पहला करोगे वो यहाँ पे फिल एप्लीकेशन वाले फॉर्म पे क्लिक करोगे। देखो ये वाला टैब जो है वो आपका एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप आप इस पे काम करेंगे। पहला काम करेंगे कि फिल एप्लीकेशन फॉर्म वाले टैब पे आपको क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप फिल एप्लीकेशन फॉर्म वाले टैब पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे एक पॉपअप शो होगा कि आपको इसमें अकाउंट डिटेल्स डालनी होगी। तो अकाउंट डिटेल्स मैं बताऊंगा किस लिए डालनी होगी। आप जो पैसा यहाँ पे पे करोगे अगर आपको वो रिफंड चाहिए तो बहुत केयरफुली आपको वो अकाउंट डिटेल्स डालनी पड़ेगी, उसी के अंदर आपको वो पैसा जो है वो रिफंड मिलेगा, है ना। तो यहाँ पे सिंपल जेंडर का है तो जेंडर बाय डिफॉल्ट आपका सेलेक्ट होगा, है ना। नेशनैलिटी आपकी बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट होगी, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो आपके लिए जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। मैं इसको रेड मार्क करूंगा, यहाँ पे बच्चे गलती करते हैं। Region from where pass twelfth, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जहां से आपने ट्वेल्थ पास की है वो वाला रीजन, है ना। यहाँ पे दो रीजन ही शो करेगा, एक तो दिल्ली करेगा, एक आउटसाइड दिल्ली करेगा। ये एक पॉपअप है, जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करोगे इधर दो रीजन शो करेगा, दिल्ली और आउटसाइड दिल्ली। आपको ना अगर आपने दिल्ली से स्कूलिंग की है तो दिल्ली सेलेक्ट करना, अदरवाइज आउटसाइड दिल्ली सेलेक्ट करना, ठीक है। तो इसमें कोई मिस्टेक मत करना, है ना। और अगर आपने स्कूलिंग आउटसाइड दिल्ली से है तो कभी भी दिल्ली सेलेक्ट मत करना, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फेल हो जाएगा, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम that दोनों ही केसेस में अगर आप किसी और कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, जैसे ओबीसी, एससी, एसटी, तो यहां से आपको सेलेक्ट करना होता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर आता है कैटेगरी के बाद सब कैटेगरी डिटेल्स। तो अगर आप किसी भी तरह के सब कैटेगरी में आते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपके पास डिफेंस का कोटा है, कश्मीरी माइग्रेंट है आप, या आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, या सिंगल गर्ल चाइल्ड का केस बनता है, तो आपको ये ऑप्शंस क्लिक करने हैं। सिंगल गर्ल चाइल्ड का केस बस फीमेल कैंडिडेट्स के लिए एक्टिव होगा, और अगर वो सिंगल गर्ल चाइल्ड है, है ना, अपनी फैमिली में, तो इसको वो यस कर देंगे, ठीक है। बस that's it, आपको ये करना है, है ना। सिमिलरली अगर डिफेंस में अगर आप हैं तो यस करना है, डिफेंस का कोटा है आपके पास, आप कश्मीरी माइग्रेंट हो तो इसको यस करना है, अदरवाइज आपको यहाँ पे नो कर देना है, ठीक है, है ना। कुछ भी गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करनी है इनिशियली अपने लेवल पे, तो सारा सारा डेटा जो आपको है वो सही प्रोवाइड करना है। तो मैंने अभी आपको अकाउंट डिटेल्स की बात की थी, तो अकाउंट डिटेल्स आपको इसी फॉर्म में नीचे पूछा जाएगा, है ना, जहां पे आपको अकाउंट नंबर डालना होगा, ठीक है, नेम ऑफ अकाउंट होल्डर जिसके नाम से अकाउंट है उसका account number, account number confirm, IFSC code, bank name और ब्रांच नेम। तो ये इंफॉर्मेशन यार काफी ज्यादा सेंसिटिव और इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका जो पूरा पैसा अगर आप काउंसलिंग से विड्रॉ लेते हो या किसी रीजन से काउंसलिंग छोड़ते हो तो इसमें वन लाख रुपीज आपको सबमिट करना होता है सीट एक्सेप्टेंस फी। तो जो पैसा वो रिफंड होगा वो इसी अकाउंट में आएगा। ये किसी भी पेरेंट्स का या फैमिली मेंबर का आप अकाउंट यूज कर सकते हो, है ना, जो ट्रस्ट वर्दी हो, है ना।
तो उसका विशेष ध्यान रखें, किसी भी अननोन पर्सन का अकाउंट नंबर इसमें एंटर ना करें, क्योंकि जो रिफंड का पैसा होगा आपको उसी अकाउंट के अंदर रिसीव होगा। आपको ये सारी इंफॉर्मेशन भरने के बाद यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो, अब आपका ये वाला दो टैब जो है वो आपके कंप्लीट हो गया। पहला आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म पूरा पूरा कंप्लीट हो गया और दूसरा आपका एप्लीकेशन फॉर्म पूरा पूरा कंप्लीट हो गया। अब तीसरे टैब पे आप काम करोगे जिसका नाम है फिल क्वालिफिकेशन डिटेल्स, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिंपली टैप कर देना है क्लास ट्वेल्थ और इक्विवेलेंट डिटेल्स के ऊपर। तो जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको नेक्स्ट स्टेप में बहुत सारी चीजें पूछेंगे, जैसे आपका पासिंग स्टेटस पास ही होगा, है ना। पासिंग ईयर अगर आपका 2023 है इसी साल तो वो करोगे आप, 2022 है या 2021 है, यही तीन ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखेंगे। तो आपको उसी हिसाब से सेलेक्ट करना है। आपको यहाँ पे रोल नंबर अपना डालना है, ठीक है, ट्वेल्थ का, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है आपको अलग अलग सब्जेक्ट दिखेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल फिजिक्स दिखेगा आपको, है ना। आपको अपना पहले बोर्ड ऊपर सेलेक्ट करना होगा, यहाँ पे बोर्ड्स भी सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, सेलेक्ट क्वालिफिकेशन एग्जाम बोर्ड। तो अगर आप सीबीएसई से हैं तो सीबीएसई, अगर आप किसी स्टेट बोर्ड से हैं तो आपको वो स्टेट बोर्ड सेलेक्ट करना पड़ेगा और वहां पे आपको मेंशन करना पड़ेगा अपना स्कूल का नाम, है ना। तो यहाँ पे जो कंपलसरी है वो ये है कि आपको यहाँ पे डिटेल्स जो है मार्क्स की वो एंटर करनी पड़ती है। For example physics, chemistry, mathematics, English और एनी अदर, आपके पास एक एडिशनल सब्जेक्ट का ऑप्शन होता है। तो यहाँ पे केयरफुली आपको मार्क्स एंटर करनी पड़ेगी। आउट ऑफ मैक्सिमम मार्क्स 100 होता है, है ना, और जो आपके मार्क्स ऑब्टेन्ड हैं वो आपको यहाँ पे एंटर करने होते हैं। फॉर एग्जाम्पल किसी के फिजिक्स में से नाइनटी मार्क्स आए तो ninety out, hundred out of ninety, है ना। यहाँ पे हंड्रेड आउट ऑफ केमिस्ट्री में एटी आए तो हंड्रेड आउट ऑफ एटी, ठीक है। मैथमेटिक्स में 90 आए तो 90, इंग्लिश में 95 है तो 95, है ना। और एडिशनल सब्जेक्ट्स में आप कोई भी एक सब्जेक्ट एक्स्ट्रा लेके चल सकते हो, है ना। जो भी आपके केस में अगर कंप्यूटर एप्लीकेशन है, कंप्यूटर साइंस है तो कंप्यूटर साइंस, अदरवाइज आपके केस में फिजिकल एजुकेशन है या कोई भी एडिशनल सब्जेक्ट है तो आप यहाँ पे कैरी कर सकते हो बेस्ट ऑफ फाइव के लिए, ठीक है। तो वो आपको डिसाइड करना है कि आपका एडिशनल सब्जेक्ट क्या रहा था, एनी अदर सेलेक्ट करके आपको उस सब्जेक्ट का नाम और यहाँ पे उसके मार्क्स मेंशन करने होंगे। तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो आपको कैलकुलेट करके बता देगा कि आपके एग्रीगेट परसेंटेज कितने बन रहे हैं, ठीक है। आउट ऑफ 400, आउट ऑफ 500 में आपके कितने परसेंटेज बन रहे हैं। तो यहाँ से आप लोग एक बार वेरीफाई कर लेना कि वो आपका सही आ रहा है कि नहीं, अदरवाइज फिर आपने यहाँ पे कुछ मिस्टेक किया होगा जिसके रीजन से वो सही नहीं आया। देन सारा Process करने के बाद यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है और आपका Process पूरा सेव हो जाएगा, है ना। आप फिर रिडायरेक्ट कर जाएंगे नेक्स्ट पेज के लिए। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट कॉलम आता है ट्रिपल IT Delhi के लिए। तो अब यहाँ पे काफी लोगों का डाउट होता है कि ट्रिपल IT Delhi में बोनस पॉइंट्स क्या है, है ना, क्या उनको अप्लाई करना चाहिए, यस या नो, कौन से लोग इस कैटेगरी के अंदर आते हैं। और ये जो ट्रिपल IT Delhi का बोनस पॉइंट है बस वो ट्रिपल IT Delhi के कॉलेजेस में ही अप्लाई होगा।
अदर जगह पे इसका कोई वैल्यू नहीं है है ना। एनएसयूटी डीटीयू के अंदर इसका कोई भी आपको बेनिफिट नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन ट्रिपल आईटी दिल्ली के अंदर ही बोनस पॉइंट का बेनिफिट देखने को मिलता है। तो do you want to submit the bonus point for triple IT Delhi, तो अगर आप यस करोगे तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो अगर आपने ओलंपियाड का कुछ सर्टिफिकेशन या ओलंपियाड किया हुआ है, मैथमेटिक्स ओलंपियाड आपने क्वालिफाई किया है या फिजिक्स ओलंपियाड क्वालिफाई किया हुआ है, केमिस्ट्री ओलंपियाड, बायोलॉजी ओलंपियाड, है ना, एस्ट्रोनॉमी, एनटीएससी, ठीक है, स्पोर्ट्स, चेस, कल्चर, इन सब में कुछ भी किया हुआ है तो आपको वहां पे यस करना है बोनस पॉइंट्स के लिए और इसकी डिटेल्स फिल करनी है, ठीक है ना। कल्चर हो गया, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे आपको लिस्ट मिल जाएगी। अगर आप किसी भी एक लिस्ट में आते हो, ठीक है, के बी आई, के, के बी पी वाई हो गया, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और then उसको आपको प्रोसीड करना है। लेकिन अगर आप किसी रीजन से आपने कुछ भी नहीं किया हुआ है तो आपको ऐसे नहीं करना है कि आप ये सेलेक्ट कर लो, आप सिंपली यहाँ पे नो कर लेना, क्योंकि यहाँ भी वेरिफिकेशन आपका Process होगा, वहां पे भी डॉक्यूमेंट्स आपसे मांग लिए जाएंगे। तो जैसे ही आप इसको करते हो और यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर लेते हो, सबमिट करने के बाद, सेलेक्ट करने के बाद, तो आपके ये सारे फील्ड्स अब ऑलरेडी आपके कंप्लीट हो चुके हैं, है ना। अब जो आपके नेक्स्ट फील्ड बचते हैं वो आपका बचता है फिल कॉन्टैक्ट डिटेल्स, ठीक है, upload documents and image and preview and final submit. तो अभी तीन चार टैब्स पे आपको और काम करना है। तो जैसे ही आप आगे बढ़ते हो, है ना, आप जैसे ही इसको सेलेक्ट करके आगे बढ़ते हो, यहाँ पे फिल कॉन्टैक्ट डिटेल्स का ऑप्शन आता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। सबसे ऊपर आपका प्रीमिसेस नंबर, आपका हाउस नंबर यहाँ पे आपको एंटर करना पड़ेगा। किसी केस में आपके पास हाउस नंबर नहीं है तो अल्टरनेट आप कॉलोनी में रहते हो तो उसका यूज कर सकते हो, या किसी और तरीके से जो भी आप एंटर करते हो वो कर सकते हो। सब सब लोकल, सब लोकेलिटी एंड कॉलोनी ऑप्शनल है, ठीक है। लोकेलिटी, सिटी, टाउन, विलेज वगैरह आप डालना है, सिंपल सा। स्टेट एंड डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, पिन कोड डालना है, अल्टरनेटिव कॉन्टैक्ट नंबर डालना है, अल्टरनेटिव ईमेल आईडी डालना है और परमानेंट एड्रेस डालना है और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस डालना है। तो ये सारा कुछ डाल डाल के अगर आप लोग सब कुछ कर लेते हो, do you want to save, अब फाइनल आएगा कि इतनी सारी इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद आप जैसे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करोगे आपको एक पॉपअप कंफर्मेशन का आएगा कि अगर आप इसको सेव करना चाहते हो। जैसे ही आप इसको सेव एंड नेक्स्ट करते हो, ठीक है, आपका ये वाला टैब भी पूरा कंप्लीट हो जाता है जो कि आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स का था, जहां पे आपको एड्रेस वगैरह फिल करने थे। अब आपका नेक्स्ट टैब ओपन होता है जो कि है अपलोड डॉक्यूमेंट्स एंड इमेजेस का। तो इसको आपको ध्यान से करना होता है क्योंकि इसमें यार बहुत सारे बच्चे मिस्टेक कर देते हैं जल्दीबाजी करने में, है ना, कोई गलत डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देते हो आप लोग, तो ऐसा नहीं करना है। सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आपने कोई भी कैटेगरी वहां पे यस किया होगा तो उसका डॉक्यूमेंट आपसे यहाँ मांग लेगा। फॉर एग्जांपल अगर आपने ओबीसी वहां पे यस कर दिया होगा तो ओबीसी का डॉक्यूमेंट आपका लगेगा, है ना। आपने एससी एसटी वहां पे अगर सेलेक्ट कर लिया होगा तो आपको एससी एसटी कैटेगरी के डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करने पड़ेंगे। अब डॉक्यूमेंट आपको 10 केबी से लेके 300 केबी के बीच में होने चाहिए और ये सारे पीडीएफ फॉर्मेट में होने चाहिए। तो आप लोग पहले से यार पीडीएफ फॉर्मेट में उन डॉक्यूमेंट्स को रख लो, है ना, जिससे कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और कॉम्प्रेस वगैरह करने के लिए there is lot of tool जिससे आप कॉम्प्रेस कर लो और इस फॉर्मेट के अंदर, इस रेंज के अंदर आप लोग ले आओ, ठीक है। फिर सिंपली से यहाँ पे चूज फाइल वाले ऑप्शन पे आपको आपने क्लिक करना है, ठीक है।
और इसको अपलोड कर देना है। यहाँ पे भी चूज फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, अपलोड कर देना है। तो यहाँ पे ओबीसी सर्टिफिकेट, अगर ये बच्चा ओबीसी था, ठीक है, अगर कोई एससी है तो एससी सर्टिफिकेट, एसटी है तो एसटी सर्टिफिकेट, और कोई ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, वो यहाँ पे लगेगा। हाँ, डिफेंस कोटा वगैरह अगर आपने यस किया होगा तो इसी सेक्शन में आपको उनके सर्टिफिकेट्स भी अपलोड करने पड़ेंगे। अब ट्वेल्थ की मार्कशीट यहाँ पे आपको अपलोड करनी पड़ेगी, टेंथ की मार्कशीट आपको अपलोड करनी पड़ेगी, और the account detail enter as the application form use by JAC Delhi refund of the account through which the online payment made. तो यहाँ पे आपको वो जो है कैंसिल चेक वाला ऑप्शन यहाँ पे चूज फाइल करके अपलोड करना पड़ेगा। फिर आपको ये सारा प्रीव्यू एंड एक बार आप देख सकते हो कि आपने जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं वो सही है कि नहीं। तो बिल्कुल आपको चेक करना चाहिए कि टेंथ की जगह आपने ट्वेल्थ की तो मार्कशीट अपलोड नहीं कर दी है ना, कुछ आ, कहीं ओबीसी की जगह आपने कुछ और तो नहीं अपलोड कर दिया, तो उसको आप लोग एक बार प्लीज से वेरीफाई कर लेना, आप लोग पिक्चर में देख लेना, तब उसको सेव करना। तो ये सारा Process करने के बाद आपका जो है लास्ट टैब जो एक्टिवेट होता है वो प्रीव्यू एंड फाइनल सबमिट का टैब एक्टिवेट होता है। तो फिर आपको ये पूरा Process करना है, प्रीव्यू एंड फाइनल सबमिट वाला आपको चेक कर लेना है कि कैंडिडेट नेम सही है, मदर नेम सही है, आपकी कैटेगरी सही है, ठीक है, आपकी रैंक वगैरह तो बाय डिफॉल्ट आपको कुछ नहीं, वो तो जेईई मेंस से वैसे भी वो उठा लेगा, है ना। आपने ट्वेल्थ वगैरह जो पासिंग ईयर था वो सब सही आ रहा है, ठीक है। तो बाकी पर्सन विद डिसेबिलिटी वगैरह में आपने जो ऑप्शन सही कर रखे हैं वो सही है कि नहीं, क्या गलती तो नहीं करी ऊपर कुछ चूज करने में, तो ये सारे ऑप्शंस आपको one by one one by one यहाँ पे चूज कर लेना है, देख लेना है कि आपने सारी डिटेल्स वगैरह सब कुछ सही भरी है कि नहीं, है ना, स्कूल वगैरह कुछ सही सेलेक्ट किया है कि नहीं। तो ये जब सारे Process को आप लोग देख लोगे एक बार, है ना, तो यहाँ पे फाइनल डिक्लेरेशन का ऑप्शन आएगा, जहाँ पे आपको डिक्लेरेशन टिक करना होगा, ठीक है। तो ये डिक्लेरेशन करने के बाद फाइनल रिव्यू एंड सबमिट का ऑप्शन आएगा। इसको क्लिक करने से पहले प्लीज आप लोग दो तीन बार इसको अच्छे से वेरीफाई कर लो। जैसे ही आप इसको क्लिक कर दोगे आप इसमें कोई मॉडिफिकेशन फर्दर नहीं कर सकते। तो फाइनल सबमिट एंड रिव्यू से पहले प्लीज आप दो से तीन बार टाइम लगा के पूरे Process को एक बार दोबारा से देख लो कि आपने जो डिटेल्स भरी हैं, है ना, आपकी इंफॉर्मेशन सारी सही है, डॉक्यूमेंट सारे सही अपलोड किए हैं, क्योंकि अगर कोई भी डॉक्यूमेंट आप गलत अपलोड करते हो तो डॉक्यूमेंट आपका रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये फाइनल आपको चांस मिलता है यहाँ पे सेव एंड रिव्यू करने से पहले। जैसे ही आप सेव एंड रिव्यू करते हो एक पॉपअप बड़ा सा खुल के आता है, the candidate will be use to allotment, so kindly verify all the document carefully submission, once submitted this candidate will not do any changes. तो यहाँ पे पूरा एक वार्निंग आपको आएगा। अब जैसे ही उसको यस कर दोगे, ठीक है यार आपने सब कुछ सही करा हुआ है, तो आपका थोड़ा टाइम लेके आपका पूरा Process आ जाएगा और यहाँ पे आपको पेमेंट रजिस्ट्रेशन फीस पे करनी होगी। तो जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन फीस पे जाते हो तो यहाँ पे यार अमाउंट चेंज हो सकता है, अभी फिफ्टीन हंड्रेड था लास्ट ईयर का, ठीक है, तो फिफ्टीन हंड्रेड भी हो सकता है, कुछ ज्यादा भी हो सकता है। तो जैसे ही आपको ये अमाउंट देखने को मिले, आपको यहाँ पे पेमेंट गेटअवे वाला ऑप्शन दे, देखने को मिलेगा, जहाँ पे आप मल्टीपल मोड से पेमेंट कर सकते हो। यूपीआई भी अलाउड था, है ना, payment debit card credit card सब कुछ अलाउड था।
तो आपको वो सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। जैसे ही आप पे फी करते हो आपका काम जो है वो हो जाएगा और आपका पूरा Process आप मान के चलिएगा रजिस्ट्रेशन का Step by Step कंप्लीट हो जाएगा। तो यही पूरा Process आपको रजिस्ट्रेशन में करना है, जिससे आप कोई भी गलती थ्रू आउट रजिस्ट्रेशन में ना करो। तो बहुत सिंपल से स्टेप्स होते हैं, कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, सब कुछ फ्रेशली आप कर सकते हो। तो जो बच्चे डर रहे रहते हैं कि रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, कोई रॉकेट साइंस है, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल है और आप लोग खुद से ही रजिस्ट्रेशन का पूरा Step by Step कर सकते हो, चीजों को केयरफुली करते हुए। Apart from that, counselling related आपको कोई भी हेल्प, सपोर्ट एंड गाइडेंस की नीड होती है तो आप हमसे कनेक्ट कर सकते हो, Link डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है ना, हमारे काउंसलिंग पोर्टल्स के सपोर्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। कोई भी बच्चा यार अगर उसको अभी भी आइडिया नहीं लग रहा है कि मुझे कौन सी काउंसलिंग को ऑप्ट करना चाहिए, मेरे लिए बेस्ट क्या होगा, और मुझे JAC DELHI में भी Choice Filling चाहिए, तो हमारा जो Counselling Mini package है वो 499 के अंदर ही अवेलेबल है, जिसमें हम आपको कंप्लीट Choice Filling किसी एक काउंसलिंग की प्रोवाइड करते हैं। अपार्ट फ्रॉम that जितनी भी काउंसलिंग है JAC DELHI के अलावा उन सब में ही आपको चांसेस हम लोग दे देंगे कि उनमें आपको क्या-क्या बेस्ट मिल सकता है, इंक्लूडिंग आपका IPU हो गया, AKTU हो गया, MP-DTE हो गया, या फिर JAC Chandigarh हो गया, सब सारे काउंसलिंग का डेटा आपके पास आ जाएगा। उसके लिए भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ भी दिख रहे होंगे, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी अवेलेबल हो जाएंगे। Thank you so much guys. कोई भी डाउट आपको इससे रिलेटेड अगर होता है तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हाँ, ये जो डेटा था मैंने 2022 के बेसिस पे आपको बताया, समवॉट 100% जो है वो सेम यही रहेगा, कोई भी ज्यादा चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा रजिस्ट्रेशन Process में, है ना। तो आपको केयरफुली बस चीजों को फॉलो करना है without doing any mistake. Thank you so much guys for watching this video. Channel को आप सब्सक्राइब कर लो, बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहने वाला है आपकी जर्नी के लिए। काउंसलिंग में काफी ज्यादा चीजें आपको यहाँ से सीखने को मिलेंगी।